Hello friends, welcome to our channel learn stock charts to earn. दोस्तों, अगर अब तक आपने मेरे चैनल को विजिट नहीं किया तो चैनल पर आइए, यहाँ पे प्लेलिस्ट पे क्लिक कीजिए। प्लेलिस्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैंने कैटेगरी वाइज वीडियोस अपलोड करके रखे हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं इंट्राडे स्ट्रेटजीज, फिर यहाँ पे ट्रेडिंग यूजिंग टेक्निकल इंडिकेटर्स, फिर candlestick patterns, chart patterns, short term and swing trading strategies, फिर यहाँ पे मल्टी बैगर स्ट्रेटजीज। तो नाम देखकर भी आपको पता लग जाएगा कि वो रिस्पेक्टिव प्लेलिस्ट में किस तरह के वीडियोज है। दोस्तों, अगर आप बिगिनर लेवल की ऑडियंस है और आपको technical analysis के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन चाहिए तो यहाँ पे लर्न टू अर्न नाम की एक प्लेलिस्ट है, जिसके अंदर हमने पचास वीडियोस नंबरिंग डाल के अपलोड किए हैं। अगर आप वन बाय वन वीडियोस देख लेते तो जिस तरह से हम technical analysis का कोर्स करते हैं उस तरह का मटेरियल आपको यहाँ पे मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आपको इंट्राडे ट्रेडिंग या तो पोजिशनल बेसिस पे जिस तरह के हम स्विंग ट्रेडिंग करते हैं उसमें अगर इंटरेस्ट है और उसमें one day before stock selection किस तरह से करना चाहिए अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो हमने यहाँ पे stock chart analysis and discussion नाम की एक प्लेलिस्ट बनाई है। तो हमने दो वीक की एक सीरीज चलाई थी, उसमें हम क्या करते थे दोस्तों, वन डे बिफोर स्टॉक का सिलेक्शन करते थे और नेक्स्ट डे में वही स्टॉक इंट्राडे में भी परफॉर्म होता था और फिर उसे अगर हमें कैरी करना है पोजिशनल बेसिस पे तो हम उसे एक पोजिशनल बेसिस पे भी कैरी कर सकते थे। तो वो stock selection किस तरह से किया जाए, उसका रिजल्ट हमें किस तरह से मिला है, अगर वो इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए तो आप ये पर्टिकुलर प्लेलिस्ट देख सकते हैं। वहाँ पे हमने वो एनालिसिस करके रखा था और अगले दिन में भी वो स्टॉक अच्छी तरह से परफॉर्म हुए थे और पोजिशनल बेसिस पे भी हमें मैक्सिमम स्टॉक ने अच्छा खासा रिटर्न दिया था। तो एक बार चैनल पर आइए दोस्तों, चैनल पे कुछ भी मीनिंगफुल लगता है, अगर आपको लगता है नॉलेज में गेन हो रहा है तो ही आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हम रेगुलर बेसिस पे वीडियोस अपलोड करते रहते हैं तो रेगुलर अपडेट्स के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए। दोस्तों, अगर आपको stock market रिलेटेड बुक्स में इंटरेस्ट है तो आप अमेजोन पर आइए, यहाँ पे मेरा नाम डालकर सर्च पे क्लिक कीजिए। तो सर्च पे क्लिक करने के बाद अब तक जितने भी मैंने बुक्स पब्लिश किए हैं आपके सामने आ जाएंगे। यहाँ पे भी दोस्तों इंट्राडे ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज का पार्ट फर्स्ट है, यहाँ पे पार्ट सेकंड है। दोनों बुक में फोर टू फाइव अलग स्ट्रेटजीज एक्सप्लेन करने की कोशिश की जिसका सक्सेस रेशियो भी अच्छा है, तो आप ये रेफर कर सकते हैं। यहाँ पे इंट्राडे सिक्सटी मिनट का भी एक ब्रेकआउट ट्रेडिंग का एक स्ट्रेटेजी एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, तो ये भी बुक आप रेफर कर सकते हैं। फिर यहाँ पे टेक्निकल इंडिकेटर्स के बारे में इंफॉर्मेशन है, उसी के साथ चार्ट पैटर्न्स के बारे में इंफॉर्मेशन है, फिर मल्टीबैगर स्ट्रेटेजीज, technical analysis के कौन से कौन से रहते हैं उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिलेगी। यहाँ पे कैंडल स्टिक के जो पैटर्न्स रहते हैं उसके बारे में यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। अगर आपको स्विंग ट्रेडिंग में इंटरेस्ट है तो यहाँ पे ये एडवांस स्विंग ट्रेडिंग का एक बुक फिलहाल ही में पब्लिश किया है।
जिसमें जो भी स्ट्रेटेजी बताई गई है उसका सक्सेस रेशो अच्छा है, तो वो इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और one day before stock selection किस तरह से किया जाता है कि जो आगे जाकर इंट्राडे में भी यूज होगा और फिर पोजिशनल बेसिस पे भी हम कैरी करेंगे, तो वो स्ट्रेटेजी यहाँ पे भी एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। अलग अलग स्ट्रेटेजीज रहते हैं, तो यहाँ पे एक स्ट्रेटेजी एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। अगर आपको हिंदी में बुक चाहिए तो दोस्तों यहाँ पे stock market and technical analysis बोल के एक फिलहाल ही में हमने ये बुक पब्लिश किया है, तो इसके अंडर आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी stock market and technical analysis के बारे में। तो हिंदी में बुक चाहिए तो आप ये भी बुक रेफर कर सकते हैं। तो जितने भी हमने बुक्स पब्लिश किए देख लीजिएगा दोस्तों, लेकिन जो भी इंफॉर्मेशन हमने ये रिस्पेक्टिव बुक्स में पब्लिश की है उसे आप पूरी तरह से एजुकेशनल पर्पज ही कंसिडर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज का टॉपिक शुरू करते हैं। आज का हमारा टाइटल है how to pick winning stock. दोस्तों बहुत सारे लोगों को stock selection में प्रॉब्लम आता है। वैसे तो हमने बहुत सारे वीडियो stock selection के ऊपर बनाए हैं, इंट्राडे में stock selection किस तरह से करना चाहिए, पोजिशनल बेसिस पे stock selection किस तरह से करना चाहिए, तो हमने बहुत सारी वीडियोस बनाए हैं। लेकिन आज का भी वीडियो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होने वाला है, क्योंकि आज की वीडियो में एक जो स्टॉक मुझे मिला है वो सही जगह पे ट्रेड कर रहा है। और ये वीडियो की जो थीम है कि अगर कोई स्टॉक हमें सिलेक्ट करना है तो हम पहले technical एनालिसिस करेंगे, फिर उसका फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे, और दोनों भी हिसाब से अगर स्टॉक अच्छा लगता है तो हम उसमें पोजीशन बनाएंगे। तो उसके रिस्पेक्टिव ये स्टॉक जो भी आज हम देखेंगे वो मुझे अच्छा लगा है, उसके लिए मैं आज का वीडियो बना रहा हूँ। तो हम वो स्टॉक का पहले technical एनालिसिस करेंगे, फिर फंडामेंटल थोड़ा देखेंगे उसका, और उसका देखने के बाद अकॉर्डिंग टू टेक्निकल कहाँ पे हमें एंट्री करनी है, स्टॉप लॉस टारगेट किस तरह से कैलकुलेट करना है, वो पूरी इन्फॉर्मेशन देख लेंगे। तो इससे क्या होगा कि एक करंट स्टॉक जो भी है वो हमारे पैटर्न में किस तरह से आया है उसके भी बारे में हमें नॉलेज मिल जाएगा, स्टॉक का सिलेक्शन किस तरह से किया जाता है उसके बारे में भी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, और उसके साथ टेक्निकल और फंडामेंटल दोनों का कॉम्बिनेशन करके हम stock selection किस तरह से कर सकते हैं वो भी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। तो चलिए मैं डायरेक्टली आपको चार्ट पर लेकर चलता हूँ। यहाँ पे हमने एच डी एफ सी का चार्ट लिया है, ये कैंडल स्टिक चार्ट है और पहले मैं इसे मंथली चार्ट में कन्वर्ट करता हूँ। अभी यहाँ पे जो भी एक कैंडल हमें दिख रही है वो एक मंथ की है। अभी दोस्तों इसका लॉन्गर टर्म अगर पर्सपेक्टिव आप देखेंगे तो हमें ये नजर आ रहा है कि ये स्टॉक उसके कंटिन्यूअसली अपट्रेंड में काम कर रहा है। अगर कोई स्टॉक बहुत सारे सालों से कंटिन्यूअसली अपट्रेंड में काम करता है तो ये मान लिया जाता है कि वो आगे जाकर भी उसके अपट्रेंड में ही काम करेगा। अगर कोई स्टॉक कंटिन्यूअसली अपट्रेंड में काम करता है तो वो continuously higher top higher bottom बनाते बनाते ट्रेड करता है। हमारा काम इतना ही है कि हमें हायर बॉटम सही जगह पे पकड़ना है और वहां पे पोजीशन बनानी है, राइट। तो वो हायर बॉटम किस तरह से हमें आइडेंटिफाई करना है, पोजीशन किस तरह से बनानी है, वो अब हम देखेंगे। तो पहले हम technical एनालिसिस करते हैं, यानी कि हम पहले चार्ट के जरिए समझ लेने की कोशिश करते हैं। तो मैं इसे अभी डेली चार्ट में कन्वर्ट करता हूँ। अभी हमारे सामने जो भी एक कैंडलस्टिक दिख रही है वो एक दिन की, तो ये डेली चार्ट है। अभी इसका शॉर्ट टर्म का पर्सपेक्टिव हम देख लेते हैं। अभी मैं यहाँ पे कैजुअली एक यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बना देता हूँ।
ये हॉरिजॉन्टल ट्रेंड लाइन है। अभी इतना ही अगर हम देखेंगे तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि ये पहली जगह, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ, राइट। तो यहाँ पे भी पॉइंट आउट किया था। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो बहुत सारे टाइम के लिए ये स्टॉक यहाँ पे हमारे रेजिस्टेंस के आसपास आ रहा था। मैक्सिमम टाइम पे अगर आप देखेंगे तो ये लेवल तक स्टॉक ट्रेड करते करते आ रहा था और वहां पे आने के बाद उसमें ट्रेंड रिवर्सल हो रहा था। यहाँ पे मैक्सिमम टाइम पे अगर हम देखेंगे तो एग्जैक्टली वही लोकेशन से ये स्टॉक नीचे आ रहा था। तो इसे हम कंसिडर कर लेते कि ये हमारे लिए अच्छी तरह से रेजिस्टेंस वर्कआउट हो रहा था कि जहाँ पे स्टॉक रुकने के बाद उसमें निचले साइड पे गिरावट आ रही थी, तो उसीलिए हमने ये रेजिस्टेंस मार्क कर दिया। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक बड़ी वाली कैंडल बन गई और उसने ब्रेकआउट दे दिया हमारे रेजिस्टेंस को। अभी एक ऐसी जगह या एक ऐसा रेजिस्टेंस की जो स्टॉक मैक्सिमम टाइम पे फॉलो कर रहा था और आगे जाकर उसमें ब्रेकआउट हो जाएगा तो उसमें ऊपर के साइड में अच्छी खासी मूवमेंट आने की संभावना रहती है। तो ये पहला पॉइंट, रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के बाद ये स्टॉक ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद उसके कुछ टारगेट हिट हुए और फिर नीचे आकर यहाँ पे अभी ट्रेड कर रहा है। तो अकॉर्डिंग टू रेजिस्टेंस ये स्टॉक हमारे लिए अच्छा खासा अभी दिख रहा है। इसमें अगर हम थोड़ा चार्ट पैटर्न्स के हिसाब से देखेंगे दोस्तों, अगर आपको चार्ट पैटर्न के बारे में पता नहीं होगा तो आ, ये चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे ट्रेडिंग यूजिंग चार्ट पैटर्न्स नाम की एक प्लेलिस्ट है, उसके अंदर हमने इन डिटेल इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश की चार्ट पैटर्न्स के बारे में, अलग अलग चार्ट पैटर्न्स डिस्कस किए हैं। तो तो यहाँ पे ये चार्ट पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे इस तरह का एक head and shoulder pattern create हुआ है और फॉलोड बाय यहाँ पे हमें ब्रेकआउट भी मिला है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे इस तरह का एक head and shoulder pattern create हुआ था और यहाँ पे हमें फाइनली हेड एंड शोल्डर के नेक लाइन को यहाँ पे ब्रेकआउट मिल गया ये बड़ी वाली कैंडल के साथ। तो रेजिस्टेंस को तो उसने ब्रेकआउट दिया था जो कि बहुत सारे दिनों से अच्छी तरह से फॉलो हो रहा था और उसके साथ हेड एंड शोल्डर का भी पैटर्न बना दिया और उसको भी ब्रेकआउट दे दिया। अभी ब्रेकआउट मिलने के बाद दोस्तों कोई भी स्टॉक में थोड़ा रिट्रेसमेंट आता है और स्टॉक थोड़ा नीचे आता ही है। अभी यहाँ पे भी वैसे हुआ है कि स्टॉक ऊपर गया, उसमें थोड़ा रिट्रेसमेंट हुआ और रिट्रेसमेंट आने के बाद वो हमारे एग्जैक्टली जो रेजिस्टेंस था पहले पहले हमारे लिए, वो ऊपर जाने के बाद वही रजिस्टर वही हमारे लिए सपोर्ट बनेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऊपर गया, फिर इसमें थोड़ा रिट्रेसमेंट हो गया और वही जो लाइन थी पहले रेजिस्टेंस काम कर रही थी वह अभी वो स्टॉक उसे एज ए सपोर्ट फॉलो कर रहा है। और वहां से एग्जैक्टली अगर आप ये कैंडल देखेंगे तो यहाँ से उसमें अभी आज के दिन में रिवर्सल आ गया। आज की डेट अगर आप देखेंगे तो twelfth of April April two thousand nineteen है। टाइम भी आप देख सकते हैं eleven point twenty four A M है। तो अभी भी मार्केट ट्रेड कर रहा है तो प्राइसेस ऊपर नीचे हो रही है। तो इस तरह से ये रिट्रेसमेंट भी दे दिया है ये स्टॉक ने और यहाँ पे आकर ये रिस्पेक्टिव हमारे सपोर्ट के आसपास ट्रेड कर रहा है। इसमें और एक चीज अगर हम देखेंगे कि जैसे कि मैंने बोला कि कोई स्टॉक अप ट्रेंड में ट्रेड करेगा तो हायर टॉप हायर बॉटम बनाएगा। अब इसका शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव देखेंगे तो इसने एक हायर टॉप बना दिया यहाँ पे, फिर हायर बॉटम बना दिया यहाँ पे।
उसके बाद इसने यहाँ पे अगेन दूसरा एक हायर टॉप बना दिया और अभी ये हायर बॉटम बना रहा है। यहाँ पे हायर बॉटम हम किस तरह से कैलकुलेट करेंगे कि जो भी हमारा प्रीवियस रेजिस्टेंस था वो हमारे लिए सपोर्ट बनेगा और एग्जैक्टली वही सपोर्ट के आसपास कोई स्टॉक आएगा तो वो हमारे लिए हायर बॉटम बनेगा, राइट। तो इस तरीके से हम उसे हायर बॉटम कंसिडर करेंगे। तो ये हायर टॉप हायर बॉटम के भी हिसाब से हो गया और पैटर्न ब्रेकआउट होने के बाद ये रिट्रेसमेंट के हिसाब से ही हो गया और हमारे सपोर्ट के हिसाब से भी हो गया कि ये स्टॉक एग्जैक्टली हमारे पोजीशन के आसपास से रिवर्स हो गया और यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, इस तरह के इंडिकेशन हमें दिखा रहा है। तो एग्जैक्ट हायर बॉटम भी हम पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। अभी इसमें अगर हम देखेंगे तो हमें एग्जैक्टली आज के दिन में ही एंट्री नहीं करनी है, हमें आज के दिन की क्लोजिंग देखनी पड़ेगी। अभी आज के दिन की क्लोजिंग मान लो ये नीचे जाकर क्लोज होता है रेड कैंडल के साथ ब्रेक डाउन देकर और उसका भी लो ब्रेक होता है तो इसमें हम पोजीशन नहीं बनाएंगे, नहीं तो उसमें और भी ज्यादा गिरावट आ जाएगी। हमें क्या करना पड़ेगा, इसकी क्लोजिंग देखनी पड़ेगी। मान लीजिए इसकी क्लोजिंग ऊपर जाकर होती है, ग्रीन कैंडल के साथ होती है, तो हम इसमें पोजीशन बनाएंगे। लेकिन पोजीशन किस तरह से बनाएंगे, इसका क्लोजिंग होने के बाद जो भी हाई रहेगा उसका हाई पॉइंट टेन परसेंट से अगर ब्रेक होगा तो उसमें हम पोजीशन बनाएंगे, क्योंकि पॉइंट टेन परसेंट से ब्रेक होगा तो मोमेंटम आएगा। स्टॉप लॉस हमारा रहेगा ये कैंडल के लो के थोड़ा नीचे, स्टॉप लॉस हमारा क्लोजिंग बेसिस पे रहेगा। टारगेट के लिए पार्शियल टारगेट जो रहेगा हमारा पार्शियल प्रॉफिट, हम ये पहला टारगेट आने के बाद जब भी आएगा तब हम पार्शियल प्रॉफिट निकालेंगे। और जैसे कि मैंने बोला कि ये स्टॉक उसके कंटिन्यूअसली अपट्रेंड में काम कर रहा है, तो इसलिए हम जो भी रिमेनिंग क्वांटिटीज है उसे हम कंटिन्यूअसली ट्रेल कर, करते जाएंगे फॉर हायर टारगेट। जितना भी हो सके हम उसको ट्रेल करेंगे, क्योंकि वो स्टॉक कंटिन्यूअसली उसके अपट्रेंड में काम कर रहा है, तो हम उसे लॉन्गर टर्म के पर्सपेक्टिव से होल्ड करेंगे एक साल, तीन साल या पाँच साल। तो अगर हमारी क्वांटिटी पार्शियल क्वांटिटी वहां तक जाती है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को ना हिट करते हुए, तो हमें बहुत ही अच्छा खासा प्रॉफिट मिल जाएगा। तो technical एनालिसिस के हिसाब से, चार्ट के हिसाब से तो ये स्टॉक हमें ये ये पोजीशन पे बहुत ही अच्छा दिख रहा है, तो इसके हम अभी क्लोजिंग देख लेते हैं। अभी चलिए दोस्तों इसका फंडामेंटल एनालिसिस करने की कोशिश करते हैं। दोस्तों हम जब भी फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं तो हमें वो कंपनी के फाइनेंशियल्स देखने पड़ते हैं। तो ये मनी कंट्रोल की एक वेबसाइट है, बहुत ही पॉपुलर वेबसाइट है। यहाँ पे मैक्सिमम इंफॉर्मेशन वो रिस्पेक्टिव कंपनी के बारे में हमें मिल जाएगी, तो उसके हिसाब से हम करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों अभी यहाँ पे फंडामेंटल एनालिसिस के बारे में भी देखने के लिए बहुत आ, कुछ ही इंफॉर्मेशन है, लेकिन हम यहाँ पे उतनी सारी इन्फॉर्मेशन नहीं देखेंगे। मैं यहाँ पे एक कैजुअली ओवरलुक करके आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ, उसके हिसाब से हम देखने की कोशिश करेंगे। आगे जाकर हम कुछ वीडियोस फंडामेंटल एनालिसिस के ऊपर भी बना देंगे, उसमें भी हम देखेंगे कि किस तरह से फंडामेंटल एनालिसिस भी किया जाता है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये एच डी एफ सी का चार्ट, एच डी एफ सी का जो स्टॉक है उसका हमने ये फाइनेंशियल पेज ओपन किया है, उसका मनी कंट्रोल पे ये पेज हमने ओपन किया है। अभी यहाँ पे हमें क्या क्या देखना है दोस्तों, यहाँ पे हमें मार्केट कैपिटल देखनी है। मार्केट कैपिटल से हमें पता लग जाएगा कि वो रिस्पेक्टिव कंपनी, अभी एक कैजुअली मैं आपको बताता हूँ, एच डी एफ सी के बारे में आप सभी को पता भी होगा, लेकिन कैजुअली मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा कि क्या क्या हमें देखना है। कि मार्केट कैपिटल से हमें पता लग जाएगा कि ये रिस्पेक्टिव कंपनी स्मॉल कैप में आती है, मिड कैप में या लार्ज कैप में, तो उसके हिसाब से आपको ये पता लग जाएगा। फिर पी रेशियो भी आपको देखना है, उसके साथ आपको ये देखना है कि वो रिस्पेक्टिव कंपनी डिविडेंड देती है या नहीं, राइट। उसके साथ आपको डिलीवरेबल्स भी देखने हैं, राइट। वो देखने के बाद आप थोड़ा यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे फाइनेंशियल्स का एक टैब है, यहाँ पे भी आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। यहाँ पे एक फाइनेंशियल्स का एक लिंक है, इसको क्लिक करेंगे तो आपको इन डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, लेकिन यहाँ पे आप कैजुअली एक ओवरलुक कर सकते हैं। यहाँ पे हमें क्या करना है, नेट सेल्स देखने हैं। अभी नेट सेल्स अगर आप देखेंगे तो ये continuously quarter on quarter quarter on quarter basis पे है, तो क्यू ऑन क्यू बेसिस पे ये हमारे रिजल्ट है। तो नेट सेल्स हमें खाली ये प्रीवियस जो वैल्यूज थे उससे कंपेरेटिवली ये वैल्यूज बढ़ रहे हैं या नीचे जा रहे हैं, वो देखना है हमें खाली। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये यहाँ पे nine thousand three hundred and twenty seven था, फिर ये उससे बढ़ गया, फिर यहाँ पे भी बढ़ गया और फिर यहाँ पे भी बढ़ गया। इसका मतलब क्या हो रहा है कि continuously March eighteen to June eighteen, then September eighteen, then December eighteen, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये कंटिन्यूअसली उसका जो नेट सेल्स है वो बढ़ रहा है, राइट। तो एक अच्छी बात होती है, उसका सेल बढ़ रहा है। तो फिर हम अदर इनकम देखेंगे, अदर इनकम भी हम देखेंगे तो थोड़ा कम ज्यादा होगा, लेकिन हम एक ओवरलुक करेंगे तो यहाँ पे ग्यारह था, यहाँ पे थर्टीन हो गया, तो ये भी अदर इनकम उसका बढ़ गया है। फिर profit before taxes and other जो थिंग्स रहते हैं वो भी अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे नाइन थाउजेंड के आसपास था, यहाँ पे टेन थाउजेंड के आसपास आ गया, तो प्रॉफिट भी जो बिफोर टैक्सेस था वो भी बढ़ गया। फिर हम नेट प्रॉफिट देखेंगे, अभी ये कंपेरेटिवली थोड़ा नीचे गया है, लेकिन ठीक है देख लेंगे फिर भी, क्योंकि मैक्सिमम पॉइंट हमारे यहाँ पे पॉजिटिव आ रहा है। फिर यहाँ पे हम देखते हैं, यहाँ पे टोटल शेयर कैपिटल इतना था, राइट, वैल्यूज आप देख सकते हैं। फिर डेट रेशियो एक हमें देखना है कि टोटल डेट कंपनी के ऊपर कितनी है, वो भी हमें देखना है। अगर वो डेट ज़्यादा रहेगी तो हमें उसे थोड़ा अच्छी तरह से देखना पड़ेगा, क्योंकि वो थोड़ा रिस्की हो जाता है। लेकिन ये कंपनी के ऊपर भी डिपेंड करता है वो कंपनी किस तरह की है, राइट। फिर यहाँ पे नेट ब्लॉक है, इन्वेस्टमेंट है, टोटल एसेट्स है, तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन जो भी आपको यहाँ पे मिलती है वो एक देखनी है। अगर आपको ये net sales, other income, profit, net profit अगर कंटिन्यूसली क्वार्टर ऑन क्वार्टर बढ़ता दिखाई देगा, यहाँ पे भी ये डेट रेशियो कम होता, डेट उसकी जो है कंपनी के ऊपर वो कम होती दिखेगी। और यहाँ पे भी ऊपर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे भी इसका जो डिविडेंड रेशियो, डिलीवरेबल्स, ये पी रेशियो वगैरह आपको अच्छा दिखेगा। तो उसके हिसाब से आप कंसिडर कर सकते हैं कि वो कंपनी अच्छी तरह से आपके लिए फंडामेंटली भी फिट हो रही है। क्योंकि यहाँ पे अगर हम देखेंगे अभी एच डी एफ सी का हम सिनेरियो लेते हैं तो ये मार्केट कैपिटल इसका अच्छा है, फिर डिविडेंड रिकॉर्ड अच्छा है, डिलीवरेबल्स अच्छा है, राइट। और नीचे जाकर जैसे कि हमें हमने अभी देखा कि net sales, other income, profit जो था बिफोर टैक्सेस वो पूरा अच्छा है, खाली नेट प्रॉफिट भी अच्छा है लेकिन थोड़ा uh, कम ज़्यादा हो रहा है, लेकिन उतना भी कंसिडर करने जितना नहीं है, राइट। क्योंकि अगर हम अदर पॉइंट्स देखते हैं तो ये खाली चीज़ें जितने भी चीज़ें हैं उसका हमें ओवरलुक करना है, राइट, उसको इन डिटेल नहीं जाना है। अगर आपको इन डिटेल जाना है तो यहाँ पे फाइनेंशियल्स पे क्लिक करके आप इन डिटेल देख सकते हैं। खाली आप इतना भी देखेंगे ना तो इससे भी आपको पता लग जाएगा कि चार्ट के ऊपर भी ये पॉजिटिव संकेत हमें दे रहा है और उसके साथ यहाँ पे भी फंडामेंटली भी ये इस, इसमें इंप्रूवमेंट हो रही है। अब ये चीज़ें देखने के बाद हमें चार्ट के ऊपर आना है और चार्ट के ऊपर आने के बाद जैसे कि मैंने कहा कि आ, अगर ये कैंडल क्लोज होती है ग्रीन ग्रीन कलर में, अगर ये कैंडल क्लोज होती है तो इसका हाई पॉइंट टेन परसेंट से ब्रेक होने के बाद हम पोजीशन बनाएंगे। इसके लो के थोड़ा नीचे हम स्टॉप लॉस लगाएंगे और टारगेट के लिए पार्शियल हम यहाँ पे बुक करेंगे और रिमेनिंग जो क्वांटिटीज है हमारे वो कंटिन्यूसली हम ट्रेल करते जाएंगे फॉर लॉन्गर टर्म पर्पज। लेकिन ट्रेलिंग हमें अच्छी तरह से करनी है, नहीं तो क्या हो जाएगा कि गलत ट्रेलिंग करेंगे तो कहाँ पे भी हमारा stop loss trailing stop loss hit हो जाएगा, तो उसे देखकर हमें ट्रेल करना है, राइट। तो इस तरह से करेंगे तो अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है। तो दोस्तों मुझे लगता है जितना भी हमने डिस्कस किया आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा। इस वीडियो की थीम इतनी ही थी कि एक पर्टिकुलर स्टॉक लेके मैंने आपके साथ एक्सप्लेन करने की कोशिश की कि चार्ट के ऊपर वो स्टॉक को किस तरह से आइडेंटिफाई करना है, किस तरह के स्टॉक हमें लेने हैं, हायर बॉटम किस तरह से आइडेंटिफाई करना है, यानी कि हमें सही जगह पे किस तरह से पोजीशन बनानी है technical analysis के साथ, उसके ही साथ फंडामेंटल भी उसके किस तरह से देखने हैं। और जैसे कि मैंने बोला कि फंडामेंटल एनालिसिस के बारे में हम कुछ वीडियो आगे जाकर बनाएंगे तो वो भी आपके लिए फायदेमंद हो जाएंगे। और फिर यहाँ पे मैंने एग्जैक्टली कैंडल बेसिस पे शॉर्ट टर्म के लिए किस तरह से, यानी कैंडल बेसिस पे किस तरह से एंट्री करना है, स्टॉप लॉस टारगेट का भी बोल दिया और पार्शियल प्रॉफिट किस तरह से बुक करके रिमेनिंग किस तरह से ट्रेल करना है वो भी बता दिया। तो आपको अच्छी तरह से ये पूरी इन्फॉर्मेशन समझ में आई होगी। दोस्तों एज ए डिस्क्लेमर, इस चैनल पे हम जो भी डिस्कस करते रहते हैं वो पूरी तरह से एजुकेशनल पर्पज है, तो आप इसे एजुकेशनल पर्पज ही ले लीजिएगा, इसको देखकर आप प्लीज ट्रेड मत कीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, thank you.